दोस्तों, जैसे कि आपको पता ही है कि हिंदू धर्म में ग्रहण का विशेष महत्व है और इस बार सदी का सबसे लंबा पूर्ण चंद्र ग्रहण होने वाला है, जो कि सोलह जुलाई को है। बताया जा रहा है कि इस बार यह चंद्र ग्रहण गुरु पूर्णिमा के दिन लगेगा। ऐसा दुर्लभ योग एक सौ उनचास साल बाद बन रहा है। आपको बता दें कि इससे पहले साल अठारह सौ सत्तर में ऐसा दुर्लभ योग देखने को मिला था। और ख़ास बात तो यह है कि इस बार यह चंद्र ग्रहण भारत में भी दिखाई देगा। बताया जा रहा है कि यह ग्रहण पूरे तीन घंटे तक रहेगा, जो कि सोलह जुलाई दो हज़ार उन्नीस की रात लगभग डेढ़ बजे से शुरू होगा और सत्रह जुलाई की सुबह करीब साढ़े चार बजे इसका मोक्ष होगा। हिंदू पंचांग की माने तो इस बार चंद्र ग्रहण आषाढ़ शुक्ल पूर्णिमा को उत्तर आषाढ़ नक्षत्र में लग रहा है और इस चंद्र ग्रहण को खंडग्रास चंद्र ग्रहण के नाम से भी जाना जा रहा है। दोस्तों, वैसे तो ग्रहण को लेकर कई तरह की मान्यताएं हमारे देश में हैं, जैसे कि ग्रहण के दौरान अन्न जल ग्रहण नहीं करना चाहिए। साथ ही कहा जाता है कि ग्रहण के दौरान स्नान नहीं करना चाहिए और ग्रहण खत्म होने के बाद ही स्नान कर पूजा पाठ कर लेना चाहिए। और मान्यता ये भी है कि कभी भी ग्रहण को खुली आंखों से नहीं देखना चाहिए, इससे आपकी आंखों में बुरा असर हो सकता है। वहीं ग्रहण के समय आप ओम चंद्राय नमः मंत्र का जाप करेंगे तो आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। इसके साथ ही आप यदि आपके घर में कोई लंबे समय से बीमार है तो आपको ग्रहण के बाद घी और खीर से हवन आदि कर लेना चाहिए, इससे आपको लाभ मिलेगा। इसके साथ ही ग्रहण के दौरान प्राणायाम और व्यायाम करने से आपकी सोच भी सकारात्मक होगी। चंद्र ग्रहण समाप्त होने के बाद घर में शुद्धता के लिए गंगा जल का छिड़काव कर जरूरतमंद व्यक्ति और ब्राह्मणों को अनाज का दान करने से काफ़ी लाभ होता है। आपको बता दें कि उनतीस जून दो हज़ार उन्नीस से शुक्र ग्रह का मिथुन राशि में गोचर हो चुका है और ये परिवर्तन बारह राशियों के लिए शुभ और अशुभ फल लेकर आया है। और सबसे खास बात तो ये है कि शुक्र, सूर्य और राहु तीनों खास ग्रह एक साथ हैं। अब देखना होगा कि ये चंद्र ग्रहण किन के लिए अच्छा होगा और किन राशियों पर बुरा प्रभाव डालेगा। NEXT nine SPIRITUAL से श्रुति की रिपोर्ट।